हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। यह हम आपको बताएंगे 10 ऐसे आसान उपाय जिससे आप भी पा सकते हैं काले घने और खूबसूरत बाल। इसमें पहला है, लौकी को सुखाकर नारियल तेल में उबाल ले। इस तेल को छानकर बोतल में भर ले। इस तेल की मसाज करने से सफ़ेद बाल काला होने लगते हैं। दूसरा है, हफ्ते में दो बार नारियल के तेल में विटामिन ई कैप्सूल को मिलाकर बालों में हल्के हाथों से मसाज करने से सिर में ब्लड फ्लो बढ़ता है, जिससे बालों का झड़ना कम होता है व गंजापन दूर होता है। तीसरा है, सरसों के तेल की बालों में मालिश करने से बाल लंबे होने के साथ साथ झड़ने भी बंद हो जाते हैं। रात को सोने से पहले पैरों के तलवों पर तेल की मालिश करने से आंखों की कमजोरी दूर होती है। चौथा है, रात को सोने से पहले दो इलायची अच्छे से चबाकर एक गिलास गुनगुना पानी पी ले। इससे बाल झड़ने और नींद न आने की समस्या दूर होती है। इलायची से बालों को पोषण मिलता है। पांचवा है, अगर आपको हद से ज़्यादा बालों के झड़ने की दिक्कत है तो आपको रोज़ सौंफ खानी चाहिए। इससे बहुत जल्दी बाल झड़ना कम हो जाएंगे। छठा है, अगर आप सफ़ेद बालों की समस्या से परेशान हैं तो प्रतिदिन बालों में ताज़ा आंवले का रस लगाइए। इससे सफ़ेद बाल शीघ्र ही काले होने के साथ मजबूत भी होंगे। सातवां है, एक कप दही में दो चम्मच नारियल तेल और दो चम्मच एलोवेरा जेल मिलाकर एक घंटे के लिए बालों में लगा लें। ऐसा हफ्ते में एक बार करें। ऐसा करने से बाल सिल्की और मजबूत होते हैं और दो गुना ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हैं।
आठवां है, शैम्पू की जगह पर सौ ग्राम दही में।
में थोड़ी सी काली मिर्च मिलाकर हफ्ते में इससे बालों को धोइए, जिससे बाल काले होते हैं, बालों का झड़ना कम होता है। नौवां है, विटामिन ई कैप्सूल को तोड़कर नारियल तेल के साथ लगाने से बाल सिल्की और चमकदार होते हैं। दसवां है, नारियल के तेल में आंवला पाउडर मिलाकर बालों और बालों की जड़ों में मसाज करने से बालों की लंबाई दुगनी तेज़ी से बढ़ती है। ऐसी ही स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जानकारी अच्छी लगी हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।